Hello and welcome my dear friend, this is me Kumar Pankaj और cracknow पर आपका हार्दिक स्वागत। धमाका वीडियो में बहुत ज़्यादा आप वेट और अवेटेड वीडियो था मुगल काल पे, सल्तनत काल हम देख चुके थे इसी पद्धति पे, और आज हम जल्दी से मुगल काल को कवर करेंगे। बीपीएससी 67वीं और अन्य सभी एग्जाम्स के लिए बहुत महत्वपूर्ण ये cracknow स्पेशल धमाका वीडियो। मुगल काल शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। सबसे पहले हम देखेंगे बाबर के बारे में कुछ महत्वपूर्ण कथन जो पूछे जाते हैं क्वेश्चंस। तो भारत में ऑटोमन युद्ध पद्धति को अपनाने वाला पहला शासक बाबर। दूसरी चीज, खानवा के युद्ध में जेहाद की घोषणा की बाबर ने, ध्यान रखना है आपको। लोधी पर विजय प्राप्त करने का जो इसका एक बहुत बड़ा कारण था वो था तोपखाना, याद रखना है, पूछा जाता है। पादशाह की पदवी इसने धारण की थी, ये पूछा जाता है। पानीपत में जीत इसने प्राप्त की सैन्य कुशलता के कारण, ये क्वेश्चन बनता है कि पानीपत में जीत का कारण क्या था, तो सैन्य कुशलता। और लोधी पर विजय प्राप्त करने का कारण था तोपखाना। और खानवा का युद्ध जो हुआ राणा सांगा के विरुद्ध, उसमें जेहाद की घोषणा की थी बाबर ने। तुजुके बाबरी इसकी आत्मकथा है जो कि तुर्की भाषा में है, ध्यान रखना है। शाहरुख नाम का चांदी का सिक्का चलाया था बाबर ने, ठीक है। तो ये महत्वपूर्ण बातें हैं जो बाबर के बारे में आपको पता होनी चाहिए। प्रमुख युद्ध देखेंगे बाबर के, तो पानीपत का युद्ध 1526 वर्सेस लोधी, लोधी के खिलाफ जो खिलाफ इसका युद्ध था। खानवा का युद्ध 1527 राणा सांगा के विरुद्ध, चंदेरी का युद्ध 1528 में और घाघरा का युद्ध 1529 में। तो इसकी ट्रिक भी है, पानी पिया, खाना खाया, चादर तान के सो गया, तो घाघरा लास्ट में होगा। जैसे भी ऐसे भी बनाते हैं कुछ लोग कि पानी पिया, खाना खाया, चंदन लगा के घाघरा पहन के सो गया, तो जो आपको सही लगे वो आप बना लीजिएगा। 1526, 27, 28, 29, पानीपत का, खानवा का, चंदेरी का और घाघरा का महत्वपूर्ण युद्ध है, याद रखना है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि बाबरनामा में जो जिक्र किया गया है वो किन दो दक्षिण राज्यों का उल्लेख है, तो मेवाड़ और विजयनगर दो राज्यों का जो दक्षिणी राज्य थे उनका उल्लेख मिलता है बाबरनामा में। महत्वपूर्ण है, याद रखना है आपको। आगे देखेंगे हम लोग हुमायूं को, तो हुमायूं के बारे में महत्वपूर्ण चीज है, चित्रकला की मुगल शैली के लिए ये जाना जाता है। हुमायूं ने शुरुआत की चित्रकला की मुगल शैली की। दूसरा है स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन जो है यहाँ पे किया गया, ये भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। हुमायूं के द्वारा स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किया गया, तो ये ऐसा नहीं है कि इसने पहली बार किया, बट ये जो अ, सल्तनत काल का पराभव हुआ उसके बाद अगर मुगल काल में स्वर्ण मुद्रा का प्रचलन किसी ने किया है तो वो हुमायूं ने किया है, और ऐसा क्वेश्चन बन जाता है। युद्ध इसके देखेंगे, उनका क्रम देखेंगे। हुमायूं के युद्ध तो देवरा का युद्ध पहले, फिर चौसा, फिर कन्नौज और फिर सरहिंद का युद्ध, ये चार युद्ध का क्रम लगवाने हुमायूं से पूछ लेता है, तो याद रखने आपको। चुनार दुर्ग पर प्रथम आक्रमण किया 1532 में हुमायूं ने, ये क्वेश्चन इससे बनता है। ये कुछ वो चीजें हैं जो पर्टिकुलर राजा के युद्धों से संबंधित हैं, तो ये अभी देख रहे हैं। आगे हम स्थापत्य कला को अलग से देखेंगे, तो आप परेशान ना हो, बस देखते रहें और cracknow की वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, धमाका स्पेशल देख के जाएं ताकि आपको धमाका करने मिले एग्जाम हॉल में। चलिए शेरशाह देखते हैं। शेरशाह का जिक्र यहाँ पे इसलिए किया है क्योंकि यहाँ इनका काफ़ी रोल हो जाता है, हुमायूं के साथ भी इनके युद्ध हुए हैं। तो शेरशाह मृत्यु हुई इनकी कालिंजर में, ये क्वेश्चन बनता है। उच्च शिक्षित ये व्यक्ति थे, इन्होंने जौनपुर से शिक्षा प्राप्त की और इनका पहले नाम फरीद था, बाद में शेरशाह के नाम से ये जाने जाने लगे। हजरत आला की उपाधि इन्होंने पहले धारण की थी, फिर बाद में सुल्तान की उपाधि इन्होंने धारण की। तो ये दोनों क्वेश्चन बनते हैं, ध्यान रखना है। इनके कई सारे सुधार हैं जिनसे क्वेश्चन बनता है, राजस्व सुधार, प्रशासनिक सुधार, सैनिक सुधार और मुद्रा प्रणाली में सुधार, ये क्वेश्चन बनते हैं। और ये जो मुद्रा प्रणाली में सुधार की मैं बात यहाँ पे कर रहा हूं, इसका मतलब है इन्होंने मुद्रा को नियमित करने का जो कार्य किया वो शेरशाह ने किया था। आगे चल के अकबर भी ऐसा कुछ प्रयास करते देखने मिलेंगे हमको, ठीक है। पट्टा और कबूलियत की जो व्यवस्था है इन्होंने लगाई, चलाई थी, तो ये महत्वपूर्ण है, इसको याद रखना है। पट्टा एवं कबूलियत की प्रथा को इन्होंने कृषि के क्षेत्र में जो है विकास करने के लिए, उसको सहयोग करने के लिए इन्होंने शुरू किया, बहुत महत्वपूर्ण है। शुद्ध चांदी का सिक्का चलाया शेरशाह ने। तांबे चांदी के रुपए की विनिमय दर को इन्होंने जो है फिक्स किया था। तो ये पूछा जाता है कि तांबा और चांदी के जो रुपया था उसकी विनिमय दर क्या थी, तो जो तांबा था वो चौंसठ और एच टू वन यानी चांदी का एक, तो चौंसठ अनुपात एक तांबे चांदी के रुपए की विनिमय दर थी शेरशाह के समय में, महत्वपूर्ण है। बिहार में एक क्वेश्चन पूछा जाता है, मकबरा कहाँ है शेरशाह का, तो सासाराम में है। किला एक कोहबा मस्जिद इन्होंने बनाई, किला किला एक कुहना, तो ये मस्जिद है दिल्ली में, याद रखना है। सड़क ए आजम का निर्माण इन्होंने किया था जो काफ़ी जाना जाता है। तो पूर्वी बंगाल के से लेके पेशावर तक सड़क ए आजम का निर्माण शेरशाह ने कराया था। इतना इनके बारे में जान के रखेंगे, काम हो जाएगा। अकबर पे आते हैं, बहुत ज़्यादा अकबर से क्वेश्चन बिहार में बनने का ट्रेंड है। अकबर और जहांगीर से क्वेश्चन बिहार में पूछे जाते हैं। ये बिहार के दो बेटे हैं, ऐसा समझिए। तो चलिए, अकबर प्रबुद्ध निरंकुश की जो है उपाधि इनको दी जाती है कि प्रबुद्ध निरंकुश कौन था, तो अकबर। राजगद्दी इनको मिली कलानौर में, जब इनके पिता का देहांत हो गया तो इस समय कलानौर में थे और वहीं इनको राजगद्दी पे बिठाया गया, यानी राज तिलक हुआ अकबर का कलानौर में, इंपॉर्टेंट है। सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों में किससे इन्होंने स्थापित किए, तो कछवाहों से। सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध की बात हो रही है राजपूतों में, ना कि इनके सारे चीजों को डिटेल में जाइएगा। वैवाहिक संबंध अगर राजपूतों के साथ इन्होंने बनाए तो सबसे पहले किसके साथ, तो कछवाहों के, इसका मतलब ये हुआ। यहीं पे अगला एक और माइंड मैप, दीन इलाही जो है इन्होंने चलाया, इसको धर्म बोला गया बाद में, तो दीन इलाही एक धर्म का जो है शुरू करने की कोशिश की अकबर ने।
दहसाला व्यवस्था, ध्यान रखना है आपको, दहसाला व्यवस्था आईने दहसाला के नाम से जानी जाती थी, जो टोडरमल से संबंधित थी, आईने दहसाला, ठीक है, दहसाला व्यवस्था इनसे संबंधित है। लड़का लड़की की विवाह की आयु निर्धारित करने का प्रयास किया अकबर ने, और स्वयं की इच्छा से विवाह करने का जो है इन्होंने फरमान जारी किया कि जो लोग हैं, जो बच्चे हैं, वो स्वयं की इच्छा से विवाह कर सकते हैं। तो अब ये मत सोचिएगा कि आप अकबर के काल में होने चाहिए थे, क्योंकि आप वहां जा नहीं सकते आप, ठीक है। चलिए, इबादत खाने का निर्माण इन्होंने करवाया अकबर ने, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है कि इबादत खाने का निर्माण किसने करवाया, तो अकबर ने करवाया था। इनके समय में मनसबदारी व्यवस्था बहुत ज्यादा प्रचलित हुई, मनसबदारी व्यवस्था अकबर के समय, और ये किस लिए थी, तो स्वच्छ प्रशासन को सुनिश्चित करने के लिए मनसबदारी व्यवस्था शुरू की गई थी अकबर के समय पे, ठीक है। इनकी कुछ महत्वपूर्ण जो इन्होंने निर्माण कराए हैं वो आपको याद रखने हैं, स्वर्ण महल, पंच महल, जोधाबाई का महल, बुलंद दरवाजा और 40 स्तंभ महल। तो जो स्वर्ण महल, पंच महल, जोधाबाई का महल और बुलंद दरवाजा है ये फतेहपुर सीकरी में है, और 40 स्तंभ का महल इलाहाबाद में है, ये आप याद रख सकते हैं। बहुत महत्वपूर्ण फैक्ट्स हैं इनके बारे में, जहां से क्वेश्चन बनता है। सुलह ए कुल सिद्धांत इन्होंने जो है लागू किया। सुलह ए कुल का मतलब होता था कि आपस में जो सामंजस्य है हिंदू और मुस्लिम में बना रहे, तो सुलह ए कुल की नीति या सिद्धांत अकबर से संबंधित है। शिक्षा संबंधी सुधार करने के लिए भी अकबर को जाना जाता है। इनके कुछ महत्वपूर्ण और कार्य हैं। जजिया की समाप्ति इन्होंने की, इबादत खाना का निर्माण कराया, मजहर पर हस्ताक्षर किए और दीन इलाही की स्थापना की। ये बिल्कुल सीरियल में ही लगे हुए हैं। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, सेम क्वेश्चन आ जाता है कई बार कि किस क्रम में हुए, तो जजिया की समाप्ति सबसे पहले हुई, फिर इबादत खाना का निर्माण हुआ, मजहर पर हस्ताक्षर उसके बाद किए, फिर दीन इलाही की स्थापना की। इसी क्रम में ये आएगा, यही आपको याद भी रखना है। दक्कन में भू राजस्व वसूली का आधार इनका क्या था अकबर के समय, तो हल की संख्या के आधार पे दक्कन में भू राजस्व की वसूली की जाती थी अकबर के समय। राम सीता की आकृति वाले सिक्के अगर आपसे पूछ ले किसने जारी किए, तो वो अकबर ने किए थे। तो अब आप देख रहे होंगे कितने महत्वपूर्ण क्वेश्चन अकबर से बनते हैं, और मैंने कोशिश की है कि आपका क्वेश्चन ना छूटे। अब आ जाते हैं जहांगीर, जिनसे तीन चार क्वेश्चन इस कैटेगरी में पूछे जाते हैं और चित्रकला में हम अलग से देखेंगे अभी। तो जहांगीर दो अस्पा और सिंह अस्पा प्रथा इन्होंने शुरू की, ये महत्वपूर्ण है इनके बारे में। चित्तौड़ की संधि इन्होंने की, मुगल वर्सेस मेवाड़, मुगल प्लस मेवाड़ कहेंगे, वर्सेस नहीं कहेंगे, युद्ध नहीं था, संधि थी, यानी मुगल के साथ मेवाड़ों के साथ जो संधि पहली किसी मुगल ने स्थापित की तो जहांगीर, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। खान की उपाधि दी थी इन्होंने हॉकिंस को, यानी इंग्लिश खान इन्होंने कहा हॉकिंस को, कैप्टन हॉकिंस, तो ध्यान रखना है खान की उपाधि हॉकिंस को दी इन्होंने। मुगल चित्रकला का स्वर्णिम युग कहा जाता है जहांगीर को। मुगल चित्रकला का जो उत्कर्ष देखने मिलता है वो जहांगीर के समय मिलता है, ये भी याद रखना है। तंबाकू के प्रयोग पर निषेध इन्होंने लगाया, तो नीतीश के गुरु यही है, तंबाकू का प्रयोग का निषेध देखने मिलता है आपको जहांगीर के समय से, ठीक है। तो लग रहा है बीपीएससी की तैयारी की है नीतीश बाबू, ठीक है।
चलिए आगे देखते हैं शाहजहां। शाहजहां के बारे में कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट्स। तो दिल्ली का लाल किला का निर्माण इन्होंने कराया, दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण इन्होंने कराया, ताजमहल का निर्माण इन्होंने कराया, राजधानी आगरा से दिल्ली किसी ने स्थानांतरित की, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, राजधानी आगरा से दिल्ली लेके आए शाहजहां। मोती मस्जिद आगरा का निर्माण इन्होंने कराया, उपनिषदों का फारसी में अनुवाद शाहजहां के समय पे किया गया है, महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा जाता है क्वेश्चन। बल्ख अभियान के लिए शाहजहां को जाना जाता है। सिजदा समाप्त इन्होंने किया था, जो सिजदा बलबन के समय से चला आ रहा था उस प्रथा को समाप्त किया शाहजहां ने। कोहिनूर हीरा इन्होंने प्राप्त किया था मीर जुमला से। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है कि शाहजहां ने किससे कोहिनूर हीरा प्राप्त किया, तो मीर जुमला से। ठीक है, चलिए आगे औरंगजेब के बारे में देख लेते हैं। तो दो बार राज्याभिषेक किसी शासक का हुआ तो वो औरंगजेब थे। जिंदा पीर इनको कहा जाता है, काफी माने जाते हैं ये, जिंदा पीर की उपाधि इनको मिली। तो ध्यान रखना, औरंगजेब दो बार राज्याभिषेक, जिंदा पीर की उपाधि, जिहाद चलाया इन्होंने, और इनके जो जिहाद चलाया उसका अर्थ था दारुल इस्लाम। कई बार पूछा जाता है क्वेश्चन की जिहाद, औरंगजेब के जिहाद से क्या तात्पर्य है, तो दारुल इस्लाम। ठीक है, यही आएगा, यही करना है। इन्होंने फिर से जजिया लगा दिया, तो जजिया पुनः लगाया औरंगजेब ने। ठीक है, याद रखना है आपको, महत्वपूर्ण है। बीजापुर प्लस गोलकुंडा का विलय इन्हीं के समय में हुआ, और मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू किसी शासक के समय थे तो वो औरंगजेब के समय थे। ठीक है, बीजापुर गोलकुंडा का विलय का मतलब क्या है, अपने शासन में इन्होंने अपने जो साम्राज्य में बीजापुर और गोलकुंडा का विलय किया औरंगजेब ने। तो साउथ के लिए ये काफी महत्वपूर्ण हो जाते हैं। चलिए मुगलकालीन प्रशासन पे थोड़ा दृष्टि डालते हैं कि मुगलकालीन प्रशासन से क्या क्वेश्चन बनते हैं। तो मूल रूप से एक सैनिक राज्य था जो मुगल काल था, बिल्कुल बात ठीक हो जाती है, मूल रूप से एक सैनिक राज्य ही था, और केंद्रीय शासन व्यवस्था की जो प्राण शक्ति थी इसकी सेना पर निर्भर करती थी। ये मुगलकालीन प्रशासन के बारे में है। सेना का प्रधान मीर बख्शी, ये आपको याद रखना है। जो इनके मुगलकालीन प्रशासन के समय सेना का प्रधान कौन होता था, तो मीर बख्शी होता था। मुहतसिब पूछा जाता है क्या था, तो लोक आचरण अधिकारी जो है वो मुहतसिब कहलाता था। मदद माश एक शब्द आता है, एक टर्मिनोलॉजी है मदद माश, तो ये है विद्वानों को दी जाने वाली राजस्व मुक्त अनुदत्त भूमि। यानी मदद माश क्या होता था, विद्वानों को दी जाती थी जो राजस्व मुक्त भूमि, वो कहलाती थी मदद माश। दाम आपको याद रखना है, तो दाम जो है तांबे का सिक्का होता था, और ये हमने अभी देखा था तांबे का सिक्का किसने चलाया, अभी आप कमेंट करके मुझे बताएंगे। अब देखेंगे कुछ अधिकारी और विहित कर्तव्य, यानी मुगल काल में कौन अधिकारी का कार्य, कार्य क्या था। दीवाने तन जो होता था तो वो जागीर वेतन को देखता था, यानी जागीर व वेतन को, तो तन वेतन, ठीक है, ऐसे करके याद रखिए, तन वेतन, दीवाने तन, जागीर व वेतन को देखना। मुस्तारफी ये राज्य की आय व्यय का निरीक्षण करता था, ठीक है, आय व्यय का निरीक्षण, तो मुस्तारफी को आप रिलेट कर सकते हैं असरफी, असरफी क्या है, आय व्यय से ध्यान रखेंगे, ऐसे करके रिलेट करना जरूरी है।
क्योंकि आप कई सारे जो है अधिकारी पढ़ेंगे, कई सारी टर्मिनोलॉजी पढ़ेंगे, सिर्फ मुगल नहीं पढ़ना है, सल्तनत भी पढ़ेंगे, मौर्यास भी पढ़ेंगे, तो किसी चीज को किसी से आप रिलेट करिएगा, महत्वपूर्ण रहेगा। मुशरिफ जो है वो कार्यालय को संभालता था, तो इसको आप ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि बहुत मुशर्रफ हैं या बहुत हम ज़्यादा जो है, जो भी आप करना चाहें इसको रिलेट करिएगा। मुशरिफ कार्य को संभालने के लिए होता था, कार्यालय को। और वकिया नवीस, तो घटनाओं और फरमानों को सूचीबद्ध करना वकिया नवीस। यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा सबके दिमाग में क्वेश्चन मार्क उठेंगे कि वकिया नवीस तो गुप्तचर व्यवस्था से संबंधित है, बट सल्तनत काल में जो वकिया नवीस है वो घटनाओं और फरमानों को सूचीबद्ध करता था, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने स्टार लगा के इसको हाईलाइट कर दिया है। ध्यान रखना है आपको, वकिया नवीस घटनाओं और फरमानों को सूचीबद्ध करता था मुगल काल में, ठीक है। चलिए, बंटाई क्या होता था, तो लगान निर्धारण का तरीका था बटाई। मनसबदारी के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है ये mughalempire में, मुगल एरा में मनसबदारी के बारे में तीन चार बातें। तो इसके अंतर्गत तीन श्रेणियां होती थी। साफ सुथरा प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए मनसबदारी व्यवस्था को लागू किया गया। ये आनुवांशिक नहीं थी, यानी राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा, ठीक है। जात एवं सवार जो है पद इसमें दिए जाते थे, और जो जात जितना होता था उससे अधिक सवार नहीं हो सकते थे। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, याद रखना है कि जात के अकॉर्डिंग ही सवार के पद सुनिश्चित किए जाएंगे, जिसको जितना जात है उतने वो सवार रखेगा। राज्य के कुलीन वर्ग से संबंधित था, यानी आनुवांशिक तो नहीं था, राजा का बेटा राजा नहीं बनेगा ये निश्चित था, लेकिन राज्य के कुलीन वर्ग ही जो है मनसब प्रदान किए जाते थे। गरीब आदमी को मनसब नहीं मिलता था, यानी आम आदमी मैंगो पीपल यहाँ भी मैंगो ही खा रहा था। चयन योग्यता के आधार पे किया जाता था, कुलीन थे बट योग्यता के आधार पे चयन था, ऐसा नहीं है कि आप राजा हो तो आपको राजा मिलेंगे, ठीक है। तो चयन योग्यता, आपको योग्यता होगी तो ही आपको मनसबदारी जो है व्यवस्था दी जाएगी। मुगलकालीन संगीत और चित्रकला पे एक दृष्टि डालते हैं, महत्वपूर्ण है। चित्रकारी के लिए कारखाने किसने बनवाए, बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है, अकबर, ठीक है, याद रखना है। और जहांगीर अगर होगा तो अकबर जहांगीर दोनों आंसर होंगे, ये आप ध्यान रखिएगा। और बाकी आप इस पे कुछ एक्स्ट्रा स्टेटमेंट मुझे आप देना चाहें तो कमेंट बॉक्स खुला है, बताइएगा मुझे। बट मैंने बहुत ज़्यादा सर्च करने के बाद अकबर मुझे अप्रोप्रिएट आंसर लगता है चित्रकारी के लिए कारखाने, ठीक है। यूरोपीय चित्रकारी का प्रवेश अकबर के समय मिलता है, ये आपको ध्यान रखना है चित्रकारी में, चित्रकला में, कि किसने किसके समय यूरोपीय चित्रकारी का प्रवेश हुआ, तो अकबर के समय। और इनके दो महत्वपूर्ण जो व्यक्तित्व हैं तानसेन और हरिदास, वो अकबर के समय से संबंधित है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखना है। चलिए, जहांगीर की चित्रकारी या जहांगीरी चित्रकार, ये महत्वपूर्ण है कि जहांगीर के समय कौन चित्रकार थे और अकबर के समय कौन थे, ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आपको अगर जहांगीर के याद है तो आप अकबर को एलिमिनेट कर दोगे। तो अबुल हसन बहुत महत्वपूर्ण है, इनको कुछ उपाधि दी गई थी, आपको देखना है। उस्ताद मंसूर, ये अबुल हसन और उस्ताद मंसूर जहांगीर के समय के चित्रकार हैं और इनसे क्वेश्चन बनता है। दोनों को कुछ उपाधियां दी गई हैं, ये आपके लिए होमवर्क है, इनकी उपाधि इनके आगे लिख देना, ठीक है।
और फिर माधव और गोवर्धन, ये इनको भी याद रखना है, हिंदू थे, जहांगीर के समय चित्रकार थे, तो इनसे क्वेश्चन बनता है। अबुल हसन, उस्ताद मंसूर, माधव और गोवर्धन, ये चार जो हैं ये लगातार पूछे जाते हैं। इसके बाद अकारिजा महत्वपूर्ण हो जाते हैं, फारूक बेग हैं, मनोहर हैं, मोहम्मद नादिर हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। जो जो चार इंपॉर्टेंट है वो याद रखने हैं, अबुल हसन, उस्ताद मंसूर, माधव, गोवर्धन। फिर उसके बाद कोई इंपॉर्टेंट है तो मनोहर है, फिर उसके बाद कोई है तो अकारिजा है, और तब भी आपका पेट ना भरे तो फारूक बेग है और मोहम्मद नादिर है, ठीक है। और जहांगीरी चित्रकला यानी जहांगीर के काल में चित्रकला की उन्नति हुई, ये महत्वपूर्ण है। औरंगजेब से चित्रकला के संबंध में ज्यादा कोई क्वेश्चन नहीं आता है, इनसे स्थापत्य के संबंध में क्वेश्चन आते हैं। वीणा बजाता था ये बंदी बंदा जो है, ये याद रखना है आपको, ठीक है। तो औरंगजेब बजाता था वीणा, ठीक है। चलिए यही क्वेश्चन आता है इनसे। अब आगे मुगलकालीन साहित्य के बारे में कुछ चीजें देख लेते हैं। तो मुगलकालीन साहित्य हुमायूं नामा गुलबदन बेगम ने लिखा, ठीक है, महत्वपूर्ण है। ताजुल मासिर की रचना की हसन निजामी ने। तारीख यामिनी अलुतबी की रचना है। तुजुक बाबरी बाबर की स्वयं की आत्मकथा है। तबकात अकबरी निजामुद्दीन अहमद की रचना है। अनवार सुहेली ये बैल बैज अल कासिफ ने जो है इसकी ट्रांसलेशन किया, पंचतंत्र का अनुवाद है अनवार सुहेली नाम से, ये बहुत क्वेश्चन पूछा जाता है। पंचतंत्र का लेखक थे विष्णु शर्मा, ये भी आप याद रख सकते हैं, ठीक है। बैज अल कासिफ ने अनवार सुहेली से इसका अनुवाद किया पंचतंत्र का। शाहजहां नामा इनायत खान ने लिखा। रामचंद्रिका और रसिक प्रिया केशवदास की रचनाएं हैं, ये पूछी जाती हैं। तारीख शेरशाही अब्बास खां सरवानी बिहार के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तारीख ए शेरशाही अब्बास खां सरवानी याद रहेगा, फिर बोल रहा हूं, तारीख ए शेरशाही अब्बास खां सरवानी, रामचंद्रिका और रसिक प्रिया केशवदास। चलिए आगे देख लेते हैं। मुगल कालीन में विविध से कुछ क्वेश्चन आएंगे। तो शासक जहांगीर और इनके समय विदेश यात्री कौन आए, विलियम हॉकिंस। तो ऐसा क्वेश्चन आता है, एक तरफ आपको शासक दे देगा, विदेश यात्री दे देगा, मिलान करवाने पूछेगा। तो जहांगीर के समय विलियम हॉकिंस आए, अकबर के समय विलियम फिंच, शाहजहां का संबंध है ट्रेवनियर से और औरंगजेब का है मनुची से। कई बार शासक नहीं देता है, सिर्फ आपको ये चारों दे देगा, William Hawkins, William Finch, Tavernier और मनुची, और आपसे कहेगा क्रम में लगाओ। तो आप इनका समय देख लीजिएगा कि कौन कब आया, ठीक है। वैसे तो ये इसी से एलिमिनेट हो जाएगा कि अकबर के में आया, फिर उसके बाद जहांगीर में आया, फिर उसके बाद शाहजहां, फिर औरंगजेब, तो ऐसे भी लगा सकते हो, बट ये यही है आपके लिए फैसिलिटी, एग्जाम हॉल में नहीं होगी, तो थोड़ा सा आराम की चादर को हटाइएगा और मेहनत कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए युद्ध और वर्ष देखेंगे, कुछ इंपॉर्टेंट युद्ध। तो चंदेरी का युद्ध हुआ 1528 में, दोराह का युद्ध हुआ 1531 में, चौसा का युद्ध हुआ 1539 में, कन्नौज का युद्ध हुआ 1540 में, शामगढ़ का युद्ध हुआ 1658 में। ध्यान रखिएगा, चंदेरी 28, दो रहा इकतीस, चौसा उनतालीस, कन्नौज चालीस, शामगढ़ का युद्ध सोलह सौ अट्ठावन। बहुत महत्वपूर्ण है ये सारे युद्ध। अब कुछ शब्दावली और अर्थ कार्य देख लेते हैं। तो देसाई का मतलब होता था राजस्व अधिकारी, दीवान का मतलब होता था प्रांतीय राजस्व का प्रमुख, जरीब का मतलब होता था भूमि माप प्रणाली। जरीब का मतलब क्या था? जरीब होती थी भूमि और माप की प्रणाली। दाम ये ताम्र की मुद्दा मुद्रा, ठीक है। तो ये कई बार दाम आ चुका है, तीसरी बार यहाँ डिस्कस कर रहा हूं मैं। दाम जो है तांबे की मुद्रा होती थी, जरीब भूमि और माप की प्रणाली होती थी, दीवान प्रांतीय राजस्व का प्रमुख होता था, देसाई राजस्व अधिकारी होता था। यही था मुगल। अब हम अगले वीडियो में कुछ और, ओके बच गया थोड़ा सा, शब्द और संबंधित वंश देख लेते हैं। तो इक्ता जो है ये दिल्ली के सुल्तानों से संबंधित है। इक्ता जो देने की व्यवस्था शुरू हुई इल्तुतमिश ने करी थी, और पहला इक्ता किसने दिया था ये आपके लिए एक क्वेश्चन मैं छोड़ दे रहा हूं। गौरी ने दिया था, किसके लिए दिया था चलिए मैं बता देता हूं, एबक को प्रदान किया गया था। इतना कंटेंट मैं दे रहा हूं, शेयर नहीं किया ना आपने तो पाप लगेगा आप सब लोगों को, ठीक है। तो जहांगीर जागीर जो है मुगलों से संबंधित थी, अमरम विजयनगर से संबंधित थी और मोकास मराठों से, ठीक है। ये शब्द हैं और संबंधित वंश हैं। तो इक्ता दिल्ली के सुल्तान, जागीर मुगल, अमरम विजयनगर और मोकास मराठे। उसके बाद आगे है युद्ध और उनका संबंध किससे है, तो हल्दी घाटी का युद्ध अकबर वर्सेस राणा प्रताप, खुसरो का विद्रोह हुआ जहांगीर के विरुद्ध, खानवा का युद्ध हुआ बाबर वर्सेस राणा सांगा, खानवा का युद्ध बाबर वर्सेस राणा सांगा, चौसा का युद्ध हुआ हुमायूं वर्सेस शेरशाह और बल्ख का युद्ध हुआ शाहजहां से संबंधित है। और ये शाहजहां ने कोशिश की थी कि अपना एक मित्र सहयोगी बना सके, ठीक है। इतना मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, आप लोग सब पढ़े हुए प्रबुद्ध जीवी लोग हैं, बट मैं आपका रिवीजन करा रहा हूं। cracknow आपके लिए हमेशा तत्पर है। आप बिलग्राम का युद्ध और देख लो जल्दी से, हुमायूं और शेरशाह के बीच हुआ था बिलग्राम का युद्ध, महत्वपूर्ण है। और शेरशाह कितने महत्वपूर्ण है बिहार के लिए, ये कोई बात छुपी नहीं है आपसे। तो इसी शब्दों के साथ cracknow और कुमार पंकज आपसे लेता है आज के लिए अलविदा। कल फिर मिलेंगे इसी नई अपडेट के साथ और धमाका स्पेशल में। तब तक के लिए शेयर इतना ठोक दो कि आज धमाका हो जाए यूट्यूब पे, ठीक है। Thank you so much for watching, have a good day, all the best for your upcoming exam. जय हिंद।